Now open your page number 14. आप लोग अपने बुक्स में पेज नंबर 14 ओपन करिए। अब हम लोग पढ़ेंगे बेटा आउटपुट Devices के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे? आउटपुट Devices के बारे में। What is an output? Output क्या है? The result given us, given to us by a computer is called the output. Means computer द्वारा हमें दिया गया रिजल्ट क्या आउटपुट कहलाता है। मीन्स Computer द्वारा हमें दिया गया परिणाम आउटपुट कहलाता है। तो उसे हम क्या बोलते हैं? The result given to us by a computer is called the output. Okay, it can be numbers, letters of the alphabet, pictures etcetera. आपका आउटपुट नंबर्स भी हो सकता है, लेटर्स भी हो सकता है, पिक्चर्स भी हो सकता है, कुछ भी आपका आउटपुट होता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ नंबर्स होगा या फिर लेटर्स होगा या फिर पिक्चर्स होगा, आपका आउटपुट कुछ भी हो सकता है। जैसे मैंने आपको बताया था कि डेटा आपका क्या-क्या हो सकता है, नंबर्स भी हो सकता है, लेटर्स भी हो सकता है, पिक्चर्स। तो जब आप नंबर, लेटर, पिक्चर्स ही टाइप करोगे उस पर कीबोर्ड के थ्रू, तो आपको आउटपुट भी किसका दिखाई देगा? नंबर टाइप करोगे तो नंबर का आउटपुट दिखाई देगा, अल्फ़ाबेट, अ, लेटर्स टाइप करोगे तो लेटर्स का आउटपुट दिखाई देगा, और पिक्चर्स करोगे तो पिक्चर्स का आउटपुट दिखाई देगा। क्लियर एवरीवन? यहाँ पे नंबर्स देखिए, 2 3 6 7 1 68 3 7 8 9। ओके, यहाँ पे, अ, लेटर्स ऑल ऑफ द अल्फ़ाबेट है, A W B A double L S A double M Y Sami. Okay, तो आउटपुट ये होता है। तो इसे व्हाट इज एन आउटपुट आपको ये लर्न करना है। The result given to us by a computer is called the output. ये लाइन, फर्स्ट लाइन आपको अपने लर्न करनी है। अगर आपसे पूछा जाएगा व्हाट इज एन आउटपुट तो आप ये आंसर बताओगे। Clear? Now next, output devices allow us to receive information from a computer. इसका क्या मतलब हुआ? आउटपुट डिवाइस हमें Computer से जानकारी प्राप्त करने की अनुमति देता है, मींस इंफॉर्मेशन रिसीव करने के लिए अलाउ करता है। क्लियर एवरीवन? तो output device allow us to receive information come from a computer. Now next, output may be in the form of printouts from a printer, sounds on a speaker or और क्या बेटा है? Images on a monitor. Output printer से प्रिंट आउट के रूप में हो, हो सकता है, या फिर साउंड्स, जो भी साउंड आपको सुनाई देता है वो स्पीकर के थ्रू, और इमेजेस ऑन अ मॉनिटर, या फिर आपको मॉनिटर पे कुछ इमेजेस दिखाई दे सकते हैं। तो आपका कुछ भी हो सकता है ना। आ, अब जब कोई भी चीज़ आप उस पर मॉनिटर पे देखोगे, अब वो पेपर आपको जैसे एग्ज़ाम में आपको पेपर मिलता है तो वो कैसा पेपर होता है? प्रिंट आउट पेपर होता है, तो वो किसके थ्रू निकलता है? प्रिंटर के थ्रू निकलता है। तो वो हमारा क्या हो गया? आउटपुट हो गया। क्लियर एवरीवन? Now अब आप बताओ, जब आउटपुट का मतलब क्या होता है? बाहर रखना। तो प्रोसेस डेटा को यह डिवाइस बाहर दिखाती है, ठीक है। जो भी डेटा प्रोसेस होता है उस डिवाइस में वो कहाँ दिखाती है? बाहर दिखाती है, ठीक है। जब बाहर दिखाती है तो क्या होता है, कौन कौन सा होता है? एग्जाम्पल मॉनिटर होता है, स्पीकर होता है, प्रिंटर होता है, प्रोजेक्टर होता है, प्लॉटर होता है। क्लियर? मॉनिटर में हम मूवी भी देख सकते हैं, फाइल भी देख सकते हैं, फोल्डर भी देख सकते हैं और ऐप्स भी देख सकते हैं। मेन्यू, डेस्कटॉप, ये सारी चीज़ अब ये इसी डिवाइस पे देखते हैं। ये सारी चीज़ हम कहाँ देखते हैं? इसी डिवाइस पे देखते हैं। कौन से डिवाइस पे देखते हैं? मॉनिटर के डिवाइस पे देखते हैं। क्लियर? स्पीकर्स में गाने सुनते हैं, वो भी बाहर की तरफ आवाज़ निकालता है। क्लियर? प्रिंटर भी बाहर प्रिंट आउट निकालता है। तो नाउ अब हम लोग पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ आउटपुट डिवाइस के बारे में जानते हैं। क्लियर? अब हम लोग देखेंगे कि क्या-क्या आउटपुट Device हैं। तो output device are use to get final result from the computer. Output device का यूज computer में अंतिम परिणाम, परिणाम प्राप्त करने के लिए किया जाता है। क्लियर एवरीवन? Now अब हम लोग पढ़ेंगे types of output device. Okay, first one is monitor. सबसे पहले हम किसके बारे में पढ़ेंगे? मॉनिटर के बारे में पढ़ेंगे। The most common output device is the monitor. सबसे मोस्ट कॉमन डिवाइस क्या है बेटा? Output device monitor. Monitor जो computer का मेन पार्ट होता है, अगर मॉनिटर नहीं, आप कोई भी चीज़ कीबोर्ड या माउस के थ्रू करोगे, जब आपको दिखाई नहीं देगा किसी चीज़ पे, उस पे मॉनिटर पे, तो मॉनिटर हमारा क्या हुआ? Main part of a computer हुआ। Clear? Next, it displays the output on a computer. जो भी कुछ हमें डिस्प्ले करता है वो कहाँ पे दिखाई करता है? जो भी चीज़ हमें आउटपुट दिखाई देता है वो कहाँ पर? Computer पे दिखाई देता है ना, वो मॉनिटर पे दिखाई देता है। It is also called the visual display unit. हम इसे विजुअल डिस्प्ले यूनिट के नाम से भी जानते हैं। V D U, V D U का फुल फॉर्म क्या होगा? Visual display unit. Clear? The output, ये आप लर्न कर लीजिएगा, विजुअल डिस्प्ले यूनिट, ये आपसे फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, वी डी यू का फुल फॉर्म क्या होगा। The output shown on the monitor is called the soft copy और सॉफ्ट कॉपी आउटपुट।
जो भी आपको आउटपुट मॉनिटर पे दिखाई देता है उसे हम क्या कहते हैं? सॉफ्ट कॉपी कहते हैं, ठीक है। जो भी कुछ आपको सपोज that आपने मॉनिटर पे क्या दिखाई दे रहा है, आपको पेपर दिखाई दे रहा है, उस पेपर में क्वेश्चन आंसर्स लिखे हैं, बहुत सारी चीज़ें लिखी हैं, तो वो हमारे क्या हो गई बेटा? सॉफ्ट कॉपी हो गई। अगर उसी सॉफ्ट कॉपी को हम, उसी पेपर को हम प्रिंटर के थ्रू प्रिंट आउट करेंगे तो वो मेरी क्या हो जाएगी? हार्ड कॉपी हो जाएगी। क्या हो जाएगी? Hard copy. तो computer के अंदर, मॉनिटर के अंदर जो दिखाई देगा वो हमारा सॉफ्ट कॉपी होगा, और जो बाहर निकाल लेंगे उसको प्रिंट आउट, प्रिंटर के थ्रू, तो वो क्या हो जाएगा? हार्ड कॉपी हो जाएगी। क्लियर एवरीवन? तो मॉनिटर या एक क्या है? इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो कि कुछ आउटपुट दिखाता है। Computer के लिए यह बिल्कुल एक टीवी की तरह दिखता है ना, ये बिल्कुल किसकी तरह दिखता है? Monitor looks like a television, बिल्कुल टेलीविजन की तरह दिखाई देता है ना। तो इस पे सारी चीज़ें क्या होती है? डिस्प्ले करती है। जो भी कुछ हम करते हैं, input करते हैं, वो हमें कहाँ पे दिखाई देगा? मॉनिटर पे दिखाई देगा। क्लियर एवरीवन? तो हम इसे स्क्रीन बोलते हैं, डिस्प्ले बोलते हैं, वीडियो डिस्प्ले, डिस्प्ले बोलते हैं, वीडियो स्क्रीन बोलते हैं ना, तो बहुत सारे नाम से इसे जाना जाता है। तो आप इसका फुल फॉर्म लर्न कर लीजिएगा, V D U, visual display unit. Okay, हाँ, monitors are of three types. Monitors इसके तीन प्रकार के होते हैं ना, मॉनिटर्स थ्री टाइप्स के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? C R T, L C D और एल ई डी भी होता है और टी एफ टी भी होता है। तो सी आर टी का फुल फॉर्म क्या होगा? कैथोड रे ट्यूब। क्या होगा? कैथोड रे ट्यूब। क्लियर? और एल सी डी का क्या होगा? Liquid crystal display. और एल ई डी का क्या होगा? Light emitting diode. और टी एफ टी का क्या होगा? थिन फिल्म ट्रांसिस्टर। क्या होगा? Thin film transistor. Clear? तो आपको ये लर्न होना चाहिए। सी आर टी का फुल फॉर्म हम फिर से बता दे रहे हैं, cathode ray tube, LCD liquid crystal display, LED light emitting diode and TFT thin film transistor. Clear? तो मॉनिटर भी जो होते हैं वो हमारे थ्री टाइप्स के होते हैं। क्लियर एवरीवन? Now अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे प्रिंटर। नंबर सेकेंड प्रिंटर। आप ये देख रहे होगे आपके स्कूल में भी ये प्रिंटर है, कोई भी चीज़ आपको अगर प्रिंट आउट कराना है तो इस प्रिंटर के थ्रू वो चीज़ निकलता है। Clear everyone? Now printer, it is used to print text and pictures on a paper. Okay, printer, printer क्या बताया आप ये देख रहे हो ना, ये प्रिंटर है आपका। तो अब it is use to print text and pictures on a paper. जो भी चीज़ हमें प्रिंट करानी है वो सारी चीज़ प्रिंट होके किस पे निकलती है? पेपर पे निकलती है। अब printer gives us the hard copy output on a paper which is called the print out. जो प्रिंटर से हमें पेपर मिलता है उसे हम क्या कहते हैं बेटा? हार्ड कॉपी कहते हैं। मैंने आपको बताया था अगर वो Computer में है, मॉनिटर में दिखाई दे रहा है तो वो सॉफ्ट कॉपी है, और अगर वही प्रिंटर के थ्रू निकल आया बाहर तो उसे हम क्या बोलेंगे?
हार्ड कॉपी बोलेंगे okay which is called the print out जो हम उसे बोलते हैं प्रिंट आउट क्लियर एवरीवन तो ये आपका क्या है बेटा? प्रिंटर है। क्लियर तो प्रिंटर भी एक क्या है? आउटपुट डिवाइस है जो Computer से इंफॉर्मेशन रिसीव को कागज़ पर प्रिंट करती है ना, उसे हम क्या कहते हैं? आउटपुट डिवाइस कहते हैं। क्लियर? और जो चीज़ हमें प्रिंट आउट मिल जाता है पेपर पे, उसे हम क्या कहते हैं? हार्ड कॉपी कहते हैं। क्या कहते हैं? हार्ड कॉपी कहते हैं। तो इसे ध्यान में रखिएगा, जो भी कुछ हम प्रिंट आउट के थ्रू निकालते हैं, वो प्रिंट आउट जो भी निकालते हैं प्रिंटर के थ्रू, वो हमारा क्या होता है? हार्ड कॉपी होता है। और जो मॉनिटर पे, Computer पे दिखाई देता है, उसे हम क्या कहते हैं? सॉफ्ट कॉपी कहते हैं। Clear? Now next is speakers. अब हम नेक्स्ट किसके बारे में पढ़ेंगे? स्पीकर के बारे में। और आपको प्रिंटर का, आपको ये बताना भूल गए कि types of printer, three types of printer होते हैं, dot matrix printer, inkjet printer, laser printer. Clear everyone? ये आपको हम बता चुके हैं। क्लियर? तो आप जो पहले की वीडियो है आप उसे वॉच कर लीजिएगा। Clear everyone? Now next is speakers. These are sound output devices. They generally come in pairs. These are used to listen to music and sound. Speakers, speaker का क्या काम होता है? स्पीकर के थ्रू आप क्या करते हो? आप म्यूजिक सुनते हो। पहले आप उसे Computer पे सर्च करोगे या उसे ढूंढोगे, उस पर क्लिक करोगे और आपको म्यूज़िक किसके थ्रू सुनाई देगा? स्पीकर के थ्रू सुनाई देगा। और स्पीकर्स जनरली दो पेयर्स में आते हैं। क्लियर? जब तक दो पेयर्स में नहीं रहेंगे तब तक उतनी अच्छी म्यूज़िक नहीं बजेगी, और दो पेयर्स में म्यूज़िक बहुत अच्छी बजती है। तो ज़्यादातर जो होते हैं वो टू पेयर्स में होते हैं। क्लियर? तो स्पीकर्स के थ्रू आप क्या करते हो? म्यूज़िक सुनते हो। Clear everyone? Now next is headphone. Next क्या है? Headphone. These are also use to listen to sound, okay, coming from a computer. Okay, the sound from the headphones is audible only to person wearing them. Headphones, आप ये देखो, ये देख रहे हो, ये हेडफोन्स हैं, आप सभी जानते हो। These are also use to listen to sound coming from a computer. अगर आप सबको नहीं सुनाना चाहते हो तो आप हेडफोन्स का यूज़ करके आप क्या कर सकते हो? म्यूज़िक सुन सकते हो। The sounds from the headphones is audible only to the person wearing them. आपको हेडफोन के थ्रू तभी साउंड विजिबल होगा, जो भी इंसान उसे पहना होगा सिर्फ उसी इंसान को क्या होगा, ये साउंड्स ऑडिबल होगा, और जो नहीं पहना है उसे सेकेंड पर्सन को नहीं सुनाई देगा। क्लियर? अगर आप हेडफोन हटा के बजाते हो तो आपको स्पीकर से सुनाई देगा, और अगर आप हेड, हेडफोन का यूज़ करते हो, हेडफोन आपने वेयर किया है तो सेकंड पर्सन को वो साउंड क्या ऑडिबल नहीं होगा। तो ये हमारा क्या था बेटा, आउटपुट डिवाइस था।
तो ये आप सब पढ़ लीजिएगा व्हाट इज़ एन आउटपुट क्या है, ठीक है, और मॉनिटर के बारे में, प्रिंटर के बारे में, स्पीकर के बारे में, हेडफोन्स के बारे में। नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे processing device and storage devices. Clear everyone? Okay, thank you class.
Now here is your homework. ये आपका क्या है बेटा? होमवर्क है। Question A, answer the following question. What is an output? आपको क्या लिखना है? What is an output. Question B, write the full form of the following. Full form लिखना है V D U, second C R T, third T F T, fourth L C D. आप अपनी प्रीवियस वीडियो में वॉच करिएगा और आपको लर्न होगा तो आप खुद से भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये होमवर्क आपको अपनी होमवर्क कॉपी में करना है और होमवर्क सेंड करना कंपलसरी है। अपने नेम के साथ आपको अपना होमवर्क सेंड करना है और आपका कोई भी क्लास वर्क नहीं है। क्लियर एवरीवन? तो ये होमवर्क आपको किस में करना है बेटा? अपनी होमवर्क रजिस्टर में। और ये होमवर्क आपको अपने नेम के साथ सेंड करना है। जो भी बच्चा नहीं सेंड करेगा उसे ज़ीरो मार्क्स मिलेगा। Clear everyone? ओके।